Ankita Bhandari के बारे में क्या कहना चाहेंगे? क्या कहना Ankita Bhandari के बारे में क्या कहना चाहेंगे मैडम? मैडम Ankita Bhandari के बारे में क्या कहेंगे? Ankita Bhandari के बारे में क्या कहना चाहेंगे? क्या कहना Ankita Bhandari के बारे में क्या कहना चाहेंगे मैडम? मैडम Ankita Bhandari के बारे में क्या कहेंगे?
तो आप ये देख रहे थे smriti irani को। smriti irani सवालों से किस तरीके से भाग रही हैं। उनसे एक रिपोर्टर ये पूछ रहा था कि उत्तराखंड में जो Ankita Bhandari हत्याकांड के मामले में जांच कहां तक पहुंची है, उस पर क्या कहना है। वो देश की महिला और बाल विकास मंत्री हैं, उनसे वो रिपोर्टर गुहार लगा रहा था कि भाई आपका क्या कहना है, आप बताइए। तो, तो सवालों से भागती हुई फिर रही हैं smriti irani. वो ये सोच रही हैं कि किसी तरीके से जल्द से जल्द गाड़ी में मैं बैठ जाऊं ताकि रिपोर्टर मुझसे सवाल ना पूछे। ये वही smriti irani है जो कि उत्तराखंड पहुंची हुई थी। अनिल बलूनी जो कि वहां से चुनाव लड़ेंगे, उनके नामांकन के लिए वो गई हुई थी। रिपोर्टर्स ने उनको वहां घेरा और पूछा कि आखिर बताइए कि Ankita Bhandari के हत्याकांड पर आपको क्या कहना है। तो उन्होंने क्या कहा, उन्होंने जवाब में कुछ नहीं बोला, आगे पीछे देखा और फिर कहा धक्का मत मारो, और जाकर फिर वो गाड़ी में बैठ गई। और आज यही क्लिप जो आपने अभी देखी है वो वायरल हो रही है और smriti irani को बार-बार ये सवाल पूछा जा रहा है कि वो देश की महिला और बाल विकास मंत्री हैं, आखिर उनको क्या कहना है Ankita Bhandari पर। Ankita Bhandari एक 18 साल की लड़की थी, आपको याद होगा कि 2022 में वो एक रिसेप्शनिस्ट का काम करती थी वनंतरा रिसोर्ट में, और वो रिसोर्ट वहां के जो bjp नेता हैं विनोद आर्या, उनके बेटे पुलकित आर्या चलाते थे। और पुलकित आर्या पर यह आरोप है कि उसने Ankita Bhandari को जान से मार दिया क्योंकि उसको स्पेशल सर्विसेज देने के लिए कहा जा रहा था। उसको सेक्सुअली असॉल्ट भी किया गया, उसका यौन उत्पीड़न किया गया और फिर उससे ये कहा गया कि जो हमारे गेस्ट आएंगे, कोई वीआईपी आएगा, उसको आपको एडिशनल सर्विस देनी है। तो उस एडिशनल सर्विस के लिए आप समझ सकते हैं कि वो कौन सी एडिशनल सर्विस वो मांग रहा होगा। उसने कहने से मना कर दिया तो पुलकित आर्या को ये लगा होगा कि देखिए उस ये पूरा जो चीजें हैं ये उजागर हो जाएंगी, तो इसलिए Ankita Bhandari को मार दिया गया। अब Ankita Bhandari की हत्या 2022 में हुई थी, आज 2024 हो गया है, 2 साल हो चुके हैं, लेकिन अभी भी Ankita Bhandari का जो परिवार है वो न्याय के लिए गुहार लगा रहा है। यहां तक कि कई ऐसे विरोध प्रदर्शन भी हुए जिसमें कि Ankita Bhandari के हत्याकांड को लेकर बार-बार सवाल खड़े किए गए कि आखिर जो आरोपी है उसके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई क्यों नहीं की जा रही है, Ankita Bhandari के परिवार को न्याय कैसे मिलेगा। कुछ रिपोर्टर्स यानी कि कुछ पत्रकार खड़े हुए थे, उनमें से एक पत्रकार का नाम था आशुतोष नेगी, जिसको कि अभी हाल में 5 मार्च को इसी साल उसको गिरफ्तार कर लिया गया। क्यों? क्योंकि वो Ankita Bhandari के हत्याकांड को लेकर लगातार उसका एक लोकल वेब पोर्टल था जागो उत्तराखंड के नाम से, और उसको लेकर वो लगातार जब से अंकिता भंडारी की हत्या हुई है, वो लगातार अंकिता भंडारी के हत्याकांड को उजागर करता रहा है। तो अंत में पुलिस ने उसकी बात नहीं मानी और उसी को गिरफ्तार कर दिया। और अभी अंकिता भंडारी का, क्योंकि अब चुनाव पास आ गया है, अंकिता भंडारी का जो इशू है ये इस समय काफी गर्म है। सिविल सोसाइटी से लेकर विपक्षी दल सारे अंकिता भंडारी के हत्याकांड को लेकर सवाल जवाब कर रहे हैं। तो आपको ये तो पता है कि पुष्कर सिंह धामी की जो सरकार है उत्तराखंड में, उसके लिए अंकिता भंडारी का जो हत्याकांड है वो नासूर की तरह साबित हो गया है। वो किसी भी सूरत में अंकिता भंडारी के हत्याकांड को लेकर जवाब देने में बिल्कुल असफल नजर आ रहे हैं। और अब जबकि लोकसभा चुनाव है, और आपको याद होगा उत्तराखंड का जो चुनाव है वो पहले फेज में ही है, 19 अप्रैल जब पहला फेज लोकसभा के चुनाव का है, तो उत्तराखंड उन पहले स्टेट्स में है जो कि पहले फेज में जाएगा। तो जाहिर सी बात है कि जो नामांकन की प्रक्रिया है वो चल रही है, और उसी नामांकन प्रक्रिया के दौरान smriti irani अनिल बलूनी का समर्थन करने के लिए गई थी जब रिपोर्टर्स ने उनको घेरा। आइए देखते हैं एक बार फिर से कि किस तरीके से अंकिता भंडारी के मसले पर smriti irani मुंह छुपाती हुई भागती पड़ रही हैं। उनको ये लग रहा है कि ऐसा ना हो जाए बाबा कि मुझे मेरे मुंह से कुछ निकल आए, और वो कहती क्या है अंत में, ये कहती है मुझे धक्का मत मारो। आइए सुनते हैं, बड़ी शर्मनाक ये क्लिप है। ये देश की महिला और बाल विकास मंत्री है जिनकी हालत इतनी खराब हो जाती है जब उनसे अंकिता भंडारी के हत्याकांड पर सवाल पूछे जाते हैं। सुनते हैं आइए क्लिप, फिर उसके बाद मैं आपसे बात करूंगी।
अंकिता भंडारी के बारे में क्या कहना चाहेंगे? क्या कहना चाहेंगे? अंकिता भंडारी के बारे में क्या कहना चाहेंगे मैडम? मैडम अंकिता भंडारी के बारे में क्या कहेंगे? अंकिता भंडारी के बारे में क्या कहना चाहेंगे? क्या कहना चाहेंगे? अंकिता भंडारी के बारे में क्या कहना चाहेंगे मैडम? मैडम अंकिता भंडारी के बारे में क्या कहेंगे?
अब मैं smriti irani के बारे में बात करना चाहती हूँ कि smriti irani, आपको याद होगा अभी हाल में एक टाइम्स नाउ की एक समिट हुई थी जहां पर उन्होंने किस तरीके से कांग्रेस नेता supriya shrinate के बारे में कहा कि अरे ये तो कांग्रेस का कल्चर है, जो स्त्रियों और महिलाओं का, का जो आचरण है उसका कैरेक्टर असैसिनेशन कैसे किया जाता है ये कांग्रेस से सीखा जाए। और फिर उन्होंने एक चुनौती दिया और कहा कि अगर हिम्मत है तो मुद्दों पर लड़ो। इस बात को उन्होंने टाइम्स नाउ की समिट में कहा था। भरी समिट में उन्होंने supriya shrinate को ये कहने की कोशिश की थी कि ये सब मुद्दे क्यों आप उठाती हैं इस तरीके के। आपको याद होगा कि स्मृति, supriya shrinate का जो इंस्टाग्राम हैंडल है उसके जरिए एक आपत्तिजनक पोस्ट kangana ranaut, जो कि बॉलीवुड की फिल्म स्टार हैं और अब हिमाचल से मंडी इलाके से वो चुनाव लड़ रही हैं, तो मंडी को ही लेकर एक बहुत आपत्तिजनक पोस्ट उनके इंस्टाग्राम हैंडल से किया गया था supriya shrinate के। उसके बाद supriya shrinate ने एक वीडियो डाला, उसमें उन्होंने माफी मांगी, उस पोस्ट को डिलीट किया।
लेकिन बावजूद उसके bjp के तमाम कहते हुए कि देखिए महिलाओं का सम्मान नहीं करना आता कांग्रेस के नेताओं को, यहाँ तक कि supriya shrinate को। और ये तब जबकि supriya shrinate ने माफी भी मांगी, अपना पोस्ट डिलीट भी किया। लेकिन सवाल इस बात का नहीं है कि supriya shrinate ने इस, इस अपने इंस्टाग्राम हैंडल से डाला। आज यहाँ पर बात smriti irani की हो रही है। आज सोशल मीडिया पर ankita bhandari के नाम से एक सोशल मीडिया ट्रेंड चल रहा है, वो सिर्फ इसलिए क्योंकि ankita bhandari के मसले पर smriti irani मुंह छुपाती हुई फिर रही हैं, सवाल के जवाब नहीं देना चाहती हैं। सवाल के जवाब में वो क्या कहती हैं, धक्का मत मारो। इस तरीके का कमेंट रिपोर्टर्स को उन्होंने दिया है। रिपोर्टर्स क्या एक्सपेक्ट कर रहे थे? रिपोर्टर्स ने ये सोचा कि भाई ये देश की महिला विकास बाल विकास मंत्री हैं, कम से कम कुछ तो बोलेंगी। ये वही smriti irani है जो 2014 के पहले अगर आप याद करिए जब यूपीए की सरकार थी तो किस तरीके से महिलाओं के इश्यूज पर वो दमखम भरती थी। हर महिला के इशू पर smriti irani कूद पड़ती थी, महिलाओं के बचाव में आकर, महिलाओं के अधिकारों के बचाव में आकर कूदती थी। और ऐसा लग रहा था उस समय कि उनसे बड़ा महिलाओं का हिमायती कोई नहीं है। आज क्या हो गया है उस smriti irani को? आज मैं उस smriti irani से पूछना चाहती हूं इस प्लेटफॉर्म के जरिए कि आज kangana ranaut का दर्द उनको समझ में आ रहा है। kangana ranaut के मामले में उन्होंने क्या कहा था? kangana ranaut के मामले में उन्होंने कहा कि देखिए कांग्रेस का आचरण है इस तरीके से कैरेक्टर असैसिनेशन करना और उनको मुद्दों पर नहीं लड़ना है, और इसलिए वो kangana ranaut के बचाव में आ गई। लेकिन आज मणिपुर की महिलाएं, उनके साथ किस तरीके से बदसलूकी हुई, प्रधानमंत्री Narendra Modi की आंखों पर भी पट्टी पड़ी हुई है, लेकिन ये तो महिला है, ये तो महिला विकास मंत्री है हमारे देश की, उनको क्या हो गया है? कंगना का दर्द उनको नजर आता है, लेकिन मणिपुर की महिलाओं का दर्द उनको नजर नहीं आता। अब और आगे चलिए, ये तो एक एग्जाम्पल मैंने आपको दिया है। अभी महिला पहलवानों के साथ क्या हुआ? बृजभूषण शरण आज भी चुनाव लड़ने के लिए बैठा हुआ है संसद के अंदर, मूछे पर ताव देकर वो शख्स बैठता है। न प्रधानमंत्री Narendra Modi बोलते हैं, न smriti irani कुछ उसको बोलती है। आज तक smriti irani में ये हिम्मत नहीं हुई बृजभूषण शरण से पूछने की कि आखिर तुम्हारी हिम्मत कैसे पड़ी कि तुम संसद में आकर बैठो। बावजूद इसके कि महिला पहलवानों के साथ उसने किस तरीके का बर्ताव किया, किस तरीके का यौन शोषण किया, किस तरीके की बदसलूकी की, लेकिन smriti irani के मुंह में ऐसा लगता है कि किसी ने पट्टी बांध दी है। वो बोलना ही नहीं चाहती महिला पहलवानों के केस में। हाथरस में जब वो दलित बेटी का बलात्कार हुआ था, उस समय भी smriti irani ने कुछ भी नहीं बोला। तो आज इसीलिए बार-बार ये सवाल किया जा रहा है और bjp के नेताओं को इस बात का बुरा भी लगेगा कि आखिर क्यों हाथ धो के पीछे पड़ जाते हैं। लेकिन एक लोकतांत्रिक देश में क्या आज हमारे देश की जो महिला बाल विकास मंत्री हैं, क्या उनसे पूछा नहीं जाना चाहिए? अगर वो उत्तराखंड के अपने दौरे पर गई हुई हैं, अपने सहयोगी के ना, नामांकन प्रकरण में दाखिल होने के लिए या उसको अटेंड करने के लिए, और रिपोर्टर्स अगर उनको घेरते हैं और सवाल पूछते हैं कि मैडम अंकिता भंडारी का एक जो इशू है वो एक बड़ा इशू है उत्तराखंड में, उत्तराखंड में चुनाव है, आखिर आपको क्या कहना है, वो कैसे चुप रह गई? मुझे ये ताजुब लग रहा है कि वो बोलना ही नहीं चाहती थी और बोलने के चक्कर में उन्होंने क्या कह दिया, उन्होंने कहा धक्का मत मारो मुझे। आखिर उनकी इस बात पर कौन विश्वास करेगा? आज यही तो लोग कहेंगे ना कि smriti irani सवालों से भाग रही हैं, मुंह छुपाती हुई फिर रही हैं, और जब भी ऐसे कोई टिकलिश इश्यूज आ जाते हैं, जब विवादास्पद मुद्दों पर जब सरकार से महिलाओं के मुद्दों पर सवाल पूछा जाता है तो फिर वो चुप हो जाती है। ज्यादा दूर मत जाइए, बिल्किस बानू को याद करिए। बिल्किस बानू के साथ किस बर्बरता से व्यवहार हुआ था जब 2002 के जब दंगे हुए थे। आज बिल्किस बानू के जो रेपिस्ट थे उनको किस तरीके से माला पहनाया गया, लड्डू खिलाया गया, उनका मालार्पण किया गया, उनका महिमा मंडन किया गया। ऐसा लग रहा था कि जेल से निकल कर आए हैं, वो तो हीरो हैं, ऐसा लग रहा था अयोध्या में राम वापस आ गए हैं। लेकिन smriti irani के मुंह से एक शब्द उन बलात्कारियों के लिए नहीं निकला। क्यों? क्योंकि वो तो bjp के नेता थे। तो bjp के नेता भले ही बलात्कारी हो, smriti irani उनका बचाव करेंगी क्योंकि वो bjp के हैं। उसी तरीके से kangana ranaut का बचाव उन्होंने इसलिए किया क्योंकि अब वो bjp की नेता है। लेकिन अगर यही कांग्रेस की supriya shrinate ने ये गलती कर दी तो फिर उनकी तो खैर नहीं, और उनको तो भरी टाइम्स नाउ की समिट में उन्होंने कह डाला और चुनौती दे डाली कि अगर हिम्मत है तो फिर मुद्दों पर बात करो। आज इसी क्लिप को लेकर जो बार-बार मैं आपको दिखा रही हूं, एक बार आप इस क्लिप को फिर से देखिए, उसके बाद मैं आपको बताती हूं कि सोशल मीडिया पर किस तरीके से आज ये विषय ट्रेंड कर रहा है। आइए देखते हैं इस क्लिप को।
Ankita Bhandari के बारे में क्या कहना चाहेंगे? क्या कहना चाहेंगे? Ankita Bhandari के बारे में क्या कहना चाहेंगे मैडम? मैडम Ankita Bhandari के बारे में क्या कहेंगे? Ankita Bhandari के बारे में क्या कहना चाहेंगे? क्या कहना चाहेंगे? Ankita Bhandari के बारे में क्या कहना चाहेंगे मैडम? मैडम Ankita Bhandari के बारे में क्या कहेंगे?
अब ये जो मुद्दा है इस समय सोशल मीडिया पर बहुत ज्यादा वायरल हो रहा है और मैं एक एक करके आपको प्रतिक्रियाएं दिखाती हूं कि कांग्रेस का जो ऑफिशियल सोशल मीडिया का जो एक्स हैंडल है उससे क्या लिखा गया है। ये देश की महिला एवं बाल विकास मंत्री smriti irani है। उत्तराखंड की बेटी अंकिता भंडारी से जुड़े सवाल पर भागने लगी, शर्म आनी चाहिए। अंकिता भंडारी की हत्या में सीधे तौर पर bjp के लोग शामिल थे। अंकिता का परिवार आज भी न्याय के लिए भटक रहा है। ये कांग्रेस के सोशल मीडिया पोस्ट से लिखा गया। supriya shrinate ने क्या लिखा है अब वो भी पढ़ देते हैं। supriya shrinate ने लिखा है कि उत्तराखंड की वो बेटी जिसको bjp नेता के बेटे ने बेरहमी से मार डाला, उसने जिस्म फरोशी करने से मना कर दिया था। bjp सरकार ने बुलडोजर चलाकर सारे सबूत मिटा दिए। बेटी के लिए न्याय तो दूर, महिला बाल विकास मंत्री smriti irani सवालों से ही भाग खड़ी हुई।
बीवी श्रीनिवास वो भी लगातार लिख रहे हैं कि रिपोर्टर ने कहा अंकिता भंडारी पर आपका क्या कहना है, क्या चाहेंगी, क्या कहना चाहेंगी? smriti irani कहती है धक्का मत मारो। तो एक तरीके से smriti irani ने आज अपनी हँसी करा ली इस सवाल के जवाब पर, इस तरीके का बेतुका जवाब देकर कि भाई धक्का मत मारो। आज उनसे लोग ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि वो ankita bhandari पर कुछ तो बोले, क्या उनको नहीं समझ में आ रहा है कि ये इतना बड़ा मुद्दा है? क्या smriti irani या फिर bjp के जो भी नेता आज चुनाव लड़ने की आज पुरजोर कोशिश में लड़े लगे हुए हैं, उत्तराखंड का चुनाव पहले फेज में 19 अप्रैल को है, क्या उनको नहीं लग रहा है कि आज जो वहां का सिविल सोसाइटी है ankita bhandari को लेकर कितना बड़ा वहां पर इशू खड़ा खड़ा हो गया है? पुष्कर सिंह धामी के बारे में भी वहां के लोग बताते हैं कि वो ankita bhandari के हत्याकांड पर सवालों से वो हमेशा बचते रहते हैं। तो आज वो बच गए, लेकिन smriti irani को आज रिपोर्टर्स ने घेर लिया और देखिए वो किस तरह से मुंह छुपाती हुई नजर आई। उसी तरीके से अलका लांबा का एक ट्वीट है। अलका लांबा ने कहा है कि केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्री smriti irani जिस तरह से उत्तराखंड की बेटी ankita bhandari से जुड़े सवालों को सुनकर मीडिया से भागी हैं, उन्हें थोड़ी शर्म करनी चाहिए। आज भी दिवंगत ankita bhandari का परिवार न्याय के लिए संघर्ष कर रहा है, लेकिन शोक संतप्त परिजनों के हक में smriti irani के मुंह से एक शब्द नहीं निकला। उसी तरीके से यूपी कांग्रेस में भी काफी कड़ी प्रतिक्रियाएं आई हैं। ankita bhandari के मर्डर में bjp के लोग शामिल थे। आज जब पत्रकारों ने महिला एवं बाल विकास मंत्री smriti irani से ankita bhandari के विषय पर सवाल किया तो वो भाग खड़ी हुई। इनको महिलाओं पर अत्याचार की बात तभी याद आती है जब वहां विपक्ष की सरकार हो, वरना यह मौन धारण ही करना पसंद करती हैं। तो ये तमाम तरीके की बातें यहाँ पर सामने आ रही हैं। ऊपर से आइए आप देखते हैं कि neha singh rathore ने भी इस पर क्या लिखा है। आज उन, उनकी भी बहुत कड़ी प्रतिक्रिया आई है, मैं जब तक निकालती हूँ। लेकिन मैं आपसे ये सवाल यहाँ पर आज करना चाहती हूँ कि लगातार ankita bhandari के मामले में bjp सरकार, पुष्कर सिंह धामी से सवाल, प्रधानमंत्री Narendra Modi से लगातार इस चीज को लेकर सवाल किए जा रहे हैं, लेकिन उन लोगों ने इतनी बेशर्मी ओढ़ रखी है bjp के पूरे तंत्र ने कि उनको ये सब चीजें दिखती नहीं है। उन्हें ना बिल्किस बानो का दर्द दिखता है, ना उनको हाथरस का की बेटी का दर्द दिखता है, ना उनको मणिपुर की बेटियों का दर्द दिखता है, ना महिला पहलवानों का दर्द दिखता है। दर्द सिर्फ दिखता है तो केवल kangana ranaut का दर्द दिखता है। अब देखिए neha singh rathore ने क्या कहा है। neha singh rathore आ, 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 बहुत जानी मानी लोक गायिका हैं और यूपी में काबा, बिहार में काबा, तमाम जैसे उन्होंने गाने गाए हैं। वो क्या लिखती हैं ankita bhandari, जिन उनकी भी ट्रोलिंग हो रही है। मैं आपको ये भी बता दूं कि ankita bhandari छोड़ दीजिए, neha singh rathore की किस तरह से ट्रोलिंग हो रही है। कभी उनको मियां खलीफा से कंपेयर किया जाता है, कभी उनको कुछ कह दिया जाता है। तो वो बार-बार neha singh rathore ये पूछती रहती है कि smriti irani मेरे बचाव में तो कभी नहीं उतरी। आज उसी स्मृति, neha singh rathore ने smriti irani की जब ये क्लिप देखी तो उन्होंने क्या लिखा है ये देखिए। ankita bhandari जैसी लड़कियां smriti irani जी के लिए देश की बेटी नहीं है।
उनके लिए उनके लिए सिर्फ kangana ranaut ही देश की बेटी है क्योंकि वो भाजपा प्रत्याशी हैं। ankita bhandari के सवाल पर मुंह छुपाकर भाग रही हैं, संवेदना के दो शब्द भी नहीं बोल सकेंगे। आपको सच में लगता है कि इन दोनों के लिए देश की बहन बेटियों का कोई महत्व है? ये बेटी बचाएंगे? अरे इन्हीं लोगों से तो बेटी बचानी है। तो neha singh rathore ने एक बहुत कड़ी टिप्पणी की है, लेकिन आज सवाल यही है कि महिला एक महिला होती है, महिला की गरिमा सर्वोपरि है और उसकी गरिमा से कोई भी छेड़छाड़ करे तो हमें ये नहीं देखना चाहिए कि वो किस पार्टी की है। अगर bjp की है तो हम नहीं बोलेंगे क्योंकि हम bjp को बिलोंग करते हैं। आज इसीलिए लोगों का गुस्सा फूटा पड़ रहा है smriti irani के ऊपर, भले ही वो कितनी महिला सशक्तिकरण की बातें कर ले। अभी जब शक्ति की बात, शक्ति शब्द का इस्तेमाल प्रधानमंत्री Narendra Modi ने किया था तो तमाम लोग शक्ति को लेकर बात करने लगे थे। तो आज उसी bjp से, आज उन्हीं smriti irani से बार-बार ये पूछा जा रहा है कि क्या ankita bhandari क्या देश की एक शक्ति नहीं है, जिसकी बेरहमी से bjp के ही लोगों ने, bjp के नेता के बेटे ने उसको बेरहमी से मार डाला, उसका परिवार आज न्याय की गुहार लगा रहा है और जो लोग उसके परिवार के न्याय दिलाने की प्रक्रिया के साथ खड़े होते हैं, जैसे कि आशुतोष नेगी को, उसको गिरफ्तार कर लिया गया है। तो आज सवाल यही है कि क्या ankita bhandari देश की बेटी नहीं है? क्या केवल kangana ranaut ही देश की बेटी है? ankita bhandari को आज न्याय कैसे मिलेगा? क्या Narendra Modi उस पर एक शब्द भी बोलेंगे? ankita bhandari एक लड़की थी, एक लड़की होने के नाते महिला बाल विकास मंत्री smriti irani के मुंह से क्या एक शब्द निकलेगा उस परिवार के लिए कि भाई आप फिक्र मत करो, हम आपके साथ हैं? क्या एक शब्द, सिर्फ उस एक लाइन को सुनने के लिए ankita bhandari का परिवार तरस रहा है। लेकिन smriti irani की इस क्लिप को आपने देखा, कह रही है धक्का मत मारो। अब आखिर इस क्लिप को देखकर किसके रोए नहीं खड़े हो जाएंगे, किसको गुस्सा नहीं आएगा? और आज अगर ये वायरल हो रही है ये क्लिप, तो फिर ये कह दिया जाएगा कि अरे ये तो सोशल मीडिया कैंपेन चलाया जा रहा है smriti irani के खिलाफ। तो ये सोशल मीडिया कैंपेन नहीं है, एक लोकतांत्रिक देश में आज इंडिपेंडेंट मीडिया सवाल पूछ रहा है smriti irani से कि आपने क्या किया, लेकिन वो सवाल के जवाब देने की स्थिति में हो तब तो वो जवाब देंगी, तो फिर वो उनके पास कोई चारा बचा नहीं है और वो इसी तरीके से मुंह छिपाती हुई फिर रही हैं। लेकिन मुझे इंतजार रहेगा कि कब smriti irani बोलेंगी, कब प्रधानमंत्री Narendra Modi बोलेंगे, कब हमारा राष्ट्रीय महिला आयोग बोलेगा। ये वो संस्थाएं हैं जो महिलाओं को बार-बार ये याद दिला सकती हैं कि हम महिलाओं के लिए हैं। लेकिन आज ankita bhandari के लिए इनमें से कोई शख्स ankita bhandari के परिवार के साथ आपको खड़ा नहीं मिल रहा है। ये देखिए, आपको चलते चलते फिर से क्लिप दिखाती हूँ। अनिर smriti irani की इस शर्मनाक क्लिप को देखिए कि किस तरीके से वो मुंह छिपा रही हैं, सवालों के जवाब नहीं दे रही हैं। और किसी भी शहर में जाएंगी और उनसे अगर ankita bhandari के सवाल जब पूछे जाएंगे तो वो इसी तरीके से मुंह छिपाती हुई फिरेंगी। आइए देखते हैं इस क्लिप को और फिर मैं इस प्रोग्राम को खत्म करूंगी।
Ankita Bhandari के बारे में क्या कहना चाहेंगे? क्या कहना चाहेंगे? Ankita Bhandari के बारे में क्या कहना चाहेंगे मैडम? मैडम Ankita Bhandari के बारे में क्या कहेंगे? Ankita Bhandari के बारे में क्या कहना चाहेंगे? क्या कहना चाहेंगे? Ankita Bhandari के बारे में क्या कहना चाहेंगे मैडम? मैडम Ankita Bhandari के बारे में क्या कहेंगे?